हाग आईस दिस इस सुभाम और लॉगिन नाव ठियोरी आप सुभाम इस चैनल को सब्सक्राइब करके आप मोटिवेशनल वीडियो इस्पीरेशनल वीडियो और कई प्रसिद लोगों की बायग्राफी देख सकते हैं दोस्तों आज की इस बीडियो में हम बात करेंगे मोहमत समी के जीवन के पूरे सफर के बारे में जोनिश चित और पर हम सभी के लिए प्रणना दायक है और इसे सुनकर आप भी प्रभावी जरूर हो जाएंगी दोस्तों इस बीडियो में मैं आपको बताऊंगा इनकी इनकम, इनकी मैरिड लाइफ और भी काफी अनसुनी बातें साथ ही विराट कोहिली, सचीन दंदुलकर, हर्दिक पांडिया जैसे क्रिकटर की जीवनी सुनने के लिए मेरे चैनल यानि की थियोरी आप सुभम में विजिट कर सकते हैं दोस्तों मुहम्मद समी का जन्म 3 सितंबर 1990 को अमरोह जिले के साहसपूर गाउं में हुआ उनके पिता का नाम तौसा फली है और वो किसानी का काम करते हैं और उन्होंने भी किसी इंटर्व्यू में बताया कि वो भी अपनी जवानी की दिनों में तेज गेंदवास थी और उन्ही से मुहम्मद समी को क्रिकटर बनने की प्रेड़ना मिली दोस्तों समी की पिता ने उन्हें खूब सपोर्ट किया और उन्हें 22 किलोमीटर दूर मुरादावाद में क्रिकट कोच बदरू दिन सिद्धकी के पास बेजा दोस्तों मुहम्मद समी की प्रसनल इंफॉर्मेशन जानने के पहले मैं आपको उनकी इंकम के बारे में बताना चाहता हूँ दोस्तों मुहम्मद समी को एक टेस्ट मैच खेलने के लिए 3 लाख रुपे मिलते हैं BCCI के Central Contact 2016 के Coding समी Grade B से हैं और उन्हें सालाना 50 लाख रुपए salary भी मिलती हैं इसके अलावा हर क्रिकेटर को संचुरी बनाने या 5 बिकड लेने पर bonus भी मिलता है दोस्तों 2005 में उत्तर प्रदेश की Under 19 टीम में सामिल ना किये जाने पर समी को कोच बदरूत दीन ने कोलकाता भेज दिया जहां समी कोलकाता जाकर डलहोजी Atlantic Club और Town Club के लिए खेलने लगे और कोची दिनों बाद वो बंगाल Under 22 टीम में सामिल हो गए और फिर उनकी मुलाकात होई और साल 2011 में समी को बंगाल की रणजी टीम में भी सामिल कर लिया गया और अपनी फास्ट बॉलिंग के कारण वो भारते टीम में भी सलक्ट हो गए मुहमत समी की खासियत है कि वो नई गेध हो या फिर पुरानी गेध हो वो 140 किलोमीटर प्रतिगंटे की स्पीड से तो उन्होंने आसाम के खिलाफ रणजी ट्रॉफी में डेब्यू किया और इस मैच में उन्होंने तीन विकट हासिल किये 2012 में खेले जाने वाली रणजी ट्रॉफी में समी ने हैदरावात के खिलाफ 10 विकट लिये साथ ही मध्यपर्दे से खिलाफ उन्होंने हैट्रिक वि लिए और साथ ही 11 विकट लिए समी ने अपना वन डे मैच में डेब्यू पाकिस्तान के खिलाफ किया इस मैच में समी ने चार ओभर मैडन डाल कर अपने आपको अच्छे गेदवास के रूप में सावित किया और साथ ही प्रकास में आ गए इसलिए वो भारतिय टीम के खतरना के बारे में उनके पिता तौसफ अली को हार्ट अटेक के कारण जनवली 2017 में उनकी देथ हो गई इसके अलाबा उनके दो भाई और एक बहन भी है 2014 में समी ने हसन जहां से निगाह कर लिया और 2015 में उनके घर में एक बेटी ने जन मिलिया जिसका नाम था आयरा समी समी ने निजिलैंड दोरे पर 28.72 की आउसत से 7 विकट हासिल किये और 2014 में एसिया कप में समी ने 9 विकट हासिल कर भारत के तीसरे सबसे तेज 50 विकट हासिल करने वाले गेंदवाज बने और 2015 वर्ड कप में मातर 9 मैचों में 70 विकट हासिल किये आयपियल की बात की जाए तो समी कोलकाता नाइट रेडर की तरफ से खेलते हैं लेकिन अब दिल्ली डैड डैविल्स की तरफ से खेलते हैं दोस्तों IPL में समी 10 करोण से ज़्यादा की कमाई कर चुके हैं इस तरह उनकी टोटल नेट वर्थ लगभग 2 मिलियन यूएस डॉलर बनती है अगर हम इसे भारते रुपे में जानना चाहें तो यह लगभग 13 करोण रुपे आखी जाएगी दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आई होगी साथ ही इस वीडियो में एक लाइक करके आप मुझे मोटिवेट कर सकते ही एक लिए वीडियो बनाने के लिए और इसे अपने दोस्तों के साथ भी सेयर कर सकते हैं I hope you like this video, thanks for watching, bye bye